हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने 2023 में अपनी ग्रेजुएशन रेगुलर NCWEB या SOL से कंप्लीट करी है। पहले हम रेगुलर और NCWEB की बात करेंगे, इसके बाद हम SOL की बात करेंगे। देखिए, आपको मालूम है जो ग्रेजुएशन जो बच्चा कंप्लीट करता है उसको कंप्लीट करने के बाद जो नेक्स्ट कॉन्वोकेशन होता है उसमें आप लोगों की डिग्री इशू कर दी जाती है। अब वो आपको फिजिकली कब तक रिसीव होगी ये आपके डिपार्टमेंट के ऊपर ये डिपेंड करता है। कुछ केसेस में जल्दी मिल जाती है, कुछ केसेस में थोड़ा लेट मिलती है। तो अभी रिसेंटली, क्योंकि मैंने कहा पहले हम रेगुलर और NCWEB की बात करेंगे फिर SOL की, तो अभी रिसेंटली रेगुलर और NCWEB के स्टूडेंट को एक ईमेल आया है। उस ईमेल में उनसे रिक्वेस्ट करी जा रही है कि आप अपने कुछ पर्टिकुलर्स को अपडेट कर दें अपने Slc Portal में जाकर। Slc Portal वही पोर्टल होता है जिसमें आप एग्जामिनेशन फॉर्म भरा करते थे, जहां से एडमिट कार्ड या अपनी मार्कशीट डाउनलोड करते थे NCWEB या रेगुलर के स्टूडेंट। तो आपको कुछ चीज़ें अपडेट करनी है, आपका नाम, फादर और मदर का नाम इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में, अपना enrolment number, date of birth, photo, signature, ये सात चीज़ें आपको अपने Slc Portal में जाकर चेक करनी है कि क्या वो चीज़ें ठीक हैं या नहीं। अगर ठीक नहीं है तो उसमें आप अपडेट कर सकते हो उसको और फाइनली उसको सबमिट कर सकते हो। अब ये चीज़ अपडेट होंगी कैसे? अगेन आप Slc Portal पर अपने इनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करोगे। अगर पासवर्ड भूल गए हो तो उसको आप रीसेट कर सकते हो और फिर लॉगिन कर सकते हो। फिर लेफ्ट साइड में आपको प्रोफाइल अपडेट का एक लिंक मिलेगा, वहाँ जाकर आप अपनी सारी चीज़ें केयरफुली देख सकते हो। अगर आपको लगता है वो सब चीज़ें एकदम ठीक हैं पहले से ही, तो नीचे टिक करके उसको अपडेट कर दोगे। और अगर आपको लगता है कि उसको अपडेट करने की ज़रूरत है, हिंदी फ़ॉन्ट में नाम गलत है, तो कुछ भी आपको लगता है, तो वहाँ उसको अपडेट करके नीचे एक्सेप्ट करके टिक करके उसको अपडेट कर दीजिएगा। ठीक है, देख लीजिएगा कि वहाँ पर कैपिटल लेटर में मांग रहा है नाम या फिर किस लेटर में मांग रहा है, उसको चेक करके उसको सबमिट कर दीजिएगा। ये काम 15 जनवरी तक करना है रेगुलर और NCWEB के स्टूडेंट को। और उसको जब आप सबमिट करोगे तो मे बी आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा। वो रेफरेंस नंबर के थ्रू जो भी आपका डिपार्टमेंट है उसको वेरीफाई करेगा। देन वहाँ पर मे बी आपके आईडी में वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा कि हाँ जी ये वेरीफाई हो गया है। आपके ईमेल में एक पॉइंट ऐड करा गया है कि इस चीज़ को अपडेट करिए और वेरीफाई करवाइए अपने डिपार्टमेंट से। अब वो वेरीफाई ज़रूरी नहीं है कि आपको फिजिकल जाकर ही करवाना पड़े, हो सकता है वो ऑनलाइन ही वेरीफाई कर दे, आप जब सबमिट कर दो। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो जिस भी आप ग्रुप्स में कनेक्टेड हो अपने प्रोफेसर्स के साथ, वो वहाँ पर मिल जाएगी। मोस्टली चांस यही है कि ऑनलाइन ही वेरीफाई हो जाएगा, कॉलेज में जाने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। ठीक है, अगर कॉलेज में जाने की ज़रूरत पड़ती तो फिर ये ऑनलाइन पोर्टल पर अपडेट क्यों करवाते? बस आप अपडेट करोगे, एक रेफरेंस नंबर वहाँ पर शो होता है, वो रेफरेंस नंबर की आपको ज़रूरत पड़ेगी।
ये काम रेगुलर और NCWEB वाले बच्चे करें। अभी रेगुलर और NCWEB से कुछ और मैं बात करूंगा। अब आ जाते हैं SOL के स्टूडेंट पर। SOL के स्टूडेंट का कोई भी Slc Portal नहीं होता और SOL के स्टूडेंट को अभी तक ऐसा कोई भी ईमेल नहीं आया है। तो आप एक काम कीजिए, अपना SOL का Students dashboard ओपन कीजिए। डैशबोर्ड ओपन करने के बाद प्रोफाइल के सेक्शन में जाइए, ऊपर my account का जो टैब होता है वहाँ जाकर एक बार चेक कर लीजिए आपका नाम वगैरह वहाँ पर सब कुछ ठीक है, डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल ठीक है या नहीं। डैशबोर्ड जब आप ओपन करते हो तो वहाँ पर एक फ़ोटो शो होता है आपका ऊपर राइट कॉर्नर में, वो भी देख लीजिएगा कि वो फोटो एकदम ठीक है, पासपोर्ट साइज ठीक है। और बाकी यही सब आप चेक कर सकते हो। प्रोफाइल डैशबोर्ड में जितनी भी इनफ इन्फॉर्मेशन आपकी होती है वो आप चेक कर सकते हो एक बार कि वो ठीक है या नहीं, ठीक है। और बाकी हिंदी लैंग्वेज में तो आप लोग चेक कर नहीं सकते SOL के स्टूडेंट, वो तो डैशबोर्ड में शो नहीं होता। और बाकी जो SOL के ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें लगता है कि उनकी डिटेल गलत है, अब उनका अभी तक ऐसा एक्सेस पोर्टल कोई भी नहीं बनाया गया है जहाँ पर वो ऑनलाइन ठीक कर सकें। आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 8 जनवरी को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और 8 जनवरी के मॉर्निंग में ही रेगुलर और NCWEB के स्टूडेंट को ईमेल आया है। SOL के स्टूडेंट को अभी ऐसा कोई ईमेल नहीं आया कि उन्हें कुछ चीज़ें वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा है या नहीं। हो सकता है कोई ईमेल आ जाए और डैशबोर्ड में कोई लिंक एक्टिवेट कर दिया जाए, इसके चांसेस हैं। आप 3 से 4 दिन रुक सकते हो। जो बच्चों को चीज़ें अपडेट करवानी है, अगर उन्हें लगता है कि उनका नाम में कुछ मिस्टेक हुई हुई है, फादर या मदर नेम में, या इवन डेट ऑफ बर्थ में, या इवन इनरोलमेंट नंबर में। जी हाँ, इनरोलमेंट नंबर भी आप अपने डैशबोर्ड से जा, जाकर चेक कर सकते हो, वहाँ पर इनरोलमेंट नंबर होता है। वो सारी चीज़ें आप लोग चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है कुछ चीज़ें आपको चेंज करवानी है तो अभी 3 से 4 दिन का वेट कीजिए, हो सकता है कोई लिंक आपके लिए भी एक्टिवेट कर दिया जाए, देन वो वहाँ से आप उसको अपडेट कर सकते हो। अगर नहीं आता तो फिर एक बार अपने कैंपस में जाकर फिजिकली बातचीत कर लीजिएगा कि सर मेरी डिग्री इशू होनी है कॉन्वोकेशन में, मैं इसको किस तरह से ठीक करूँ। ये थी रेगुलर NCWEB और SOL की इन्फॉर्मेशन अपडेट करने वाली बात। अब कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन आप लोग समझ लीजिए। ऐसे बहुत से स्टूडेंट होंगे, चाहे रेगुलर के हों, SOL के हों या NCWEB के हों, जिनको ग्रेजुएट 2022 में होना था बट वो हुए 2023 में, उनके लिए भी सेम इन्फॉर्मेशन है जी। रेवोल्यूशन रिजल्ट था या कुछ एक्स स्टूडेंट हो गए थे, ईयर का एग्जाम दिया है, कुल मिलाकर 2023 में आप ग्रेजुएट हुए हो, राइट। 2023 में, ये इस बात का याद रखना, ये इन्फॉर्मेशन सभी बच्चों के लिए है। अब इसके अलावा आपकी डिग्री में कुछ और फीचर्स ऐड ऑन करने वाला है यूनिवर्सिटी, क्योंकि इसमें आप ईमेल में देखोगे इसमें लिखा हुआ है योर फोटोग्राफ, जो कि डिग्री पर प्रिंट करा जाएगा। फोटोग्राफ भी आपका डिग्री पर इस बार होने वाला है, जो कि अब तक नहीं हुआ करता था। अब यूनिवर्सिटी डिग्री के अंदर कुछ चेंजेस करने वाला है, उसके बारे में फिर किसी वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या मेजर चेंजेस होंगे। इसके अलावा फाइनली ये भी हम बात कर लेते हैं कि ये डिग्री हो आएगी कब आपके पास। देखिए, कॉन्वोकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का होना है फरवरी के लास्ट वीक में कॉन्वोकेशन होता है, सैटरडे लास्ट सैटरडे में। वो जब कॉन्वोकेशन हो जाएगा उस दिन या उसके नेक्स्ट डे तक आपको एक ईमेल आएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से कि आपकी डिजिटल डिग्री, जी हाँ बहुत ध्यान से समझिए, आपकी डिजिटल डिग्री रेडी है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो सात सौ पचास रुपये पेमेंट करके। Then you have to decide कि क्या आपको वो डिजिटल डिग्री चाहिए इमीडिएटली या फिर आपको फिजिकल डिग्री का वेट करना है।
कॉन्वोकेशन के कुछ वीक्स के बाद जो अलग अलग कॉलेजेस होते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, वहाँ पर आपकी जो फिजिकल डिग्री है, हार्ड कॉपी वाली डिग्री, वो यूनिवर्सिटी भेजना शुरू कर देगी और कॉलेजेस जो हैं आपके या SOL डिपार्टमेंट जो है आपका, वो नोटिस पब्लिश कर देंगे कि भाई डिग्री हमारे पास आ गई है आपकी, आप यहाँ से आके कलेक्ट कर लीजिए। और जो हार्ड कॉपी वाली डिग्री है उसके लिए कोई भी पैसे देने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब सवाल ये आता है कि जो डिजिटल डिग्री है जो यूनिवर्सिटी इशू करेगी कॉन्वोकेशन के नेक्स्ट डे ही या सेम डे में ही, क्या उसे लेना मैंडेटरी है? नहीं, उसे लेना मैंडेटरी नहीं है। वो अगर आपको अर्जेंटली कहीं पर डिग्री प्रेजेंट करनी है, शो करनी है, तब आप उसको ले सकते हो। अदरवाइज सिर्फ आप हार्ड कॉपी वाली डिग्री का वेट करना, जो कि फरवरी में कॉन्वोकेशन होगा और मार्च, अप्रैल या इवन मई जून से वो डिस्ट्रीब्यूट होना शुरू कर देंगी। और वो डिपेंड करता है कि आपका कॉलेज का स्टाफ कैसा है, कितना जल्दी वो डिग्री आपको दे पाता है और कितना नहीं। और ये जो इन्फॉर्मेशन अपडेट करने के लिए आपसे बोला जा रहा है, अभी कॉन्वोकेशन में डेढ़ महीना लगभग लगभग है। आपसे पंद्रह जनवरी तक डिटेल्स अपडेट करने के लिए या वेरीफाई करने के लिए मांगी है रेगुलर और NCWEB से, हो सकता है SOL से भी मांगे, या अगर नहीं मांग रहे हैं तो तीन से चार दिन के बाद अगर आपको लगता है कुछ चीज़ों में करेक्शन करनी है तो वो आप करेक्ट करवा लीजिएगा अपने कैंपस जाकर। तो ये एक से डेढ़ महीना में चीज़ों को अपडेट करेंगे, फिर डिग्री प्रिंट करने के लिए भेजेंगे या फिर ये सारा डाटा एग्जामिनेशन ब्रांच जाएगा, देन उसके बाद ही आपकी डिग्री इशू करी जाएगी। ऑलराइट, ये कुछ सारी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों डिग्री से रिलेटेड जो बच्चे 2023 में ग्रेजुएट हुए हैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से। Thank you.